परिवन मंत्री के साथ रोर्वेश करमचारियों की वारता विफल होने के बाद हरियाना रोर्वेश की हर्टाल 16 अक्तुबर से लगातार जारी है और आज हर्टाल को 13 दिन भीद गये हैं हर्तार के चोदवे दिन यानी की सोवार को हर्याना रोर्वेस ताल मेल कमेटी की गुप्ट मीटिंग हुई जिसमें हर्तार को 2 नुवंबर तक और बढ़ा दिया गया है हर्याना रोर्वेस वाकस यूनिन के परदेश महासचिव सर्वसिंग पुनिया ने जानकारी देते हुए बताया कि करमचारी केवल और केवल रोर्वेस विभाग को बचाने के लिए हर्ताल पर है इसको लंबा खिचवाने के लिए अर्याना सरकार जिम्मेदार है हम यह करना चाहते हैं कि सरकार बादचीत करके 700 प्राइवेट बसें जो ठेकेवल लेने का जो सरकार का निरने है उसको रद करने की बजाए अर्याना सरकार दमनकारी नीतियों पर उतर आई है लगातार जो एसमा के तैप करमचारियों गिर्फतार कर रही है और करमचारियों को निलंबित कर रही है इससे करमचारियों में भारी रोज है इसलिए हर्याना रोडवेज करमचारी ताल में कमेटी ने आज गुप सताल पर बैठक करके दो नुम बरतक अड़ताल को बढ़ा दिया है हम करना चाहते हैं सरकार इसके लिए जिम्मेदार है चार दिन के लिए अभी अर्टाल हमें बढ़ानी पड़ी यह जो सरकार अभी भी इतनी बड़ी सफल अर्टाल से सबक ले करके बातचीत करके यह जो 720 प्राइवेट बसे हैं इनको ठेक लेने का फैसला रद करें अर्टाल